नमस्कार, जब आप संतान प्राप्ति के बारे में सोचते हैं और इंटरनेट पर सर्च करते हैं, तो आप क्या सर्च करेंगे? Best IVF Hospital in Delhi, Best Fertility Clinic in Delhi, Best Fertility Center in Delhi, Best Fertility Treatment in Delhi, Best IVF Clinic in Delhi, Best Fertility Doctor in Delhi, जो भी आपके मन में आता है, आप सर्च करते हैं. तो चलो अब देखते हैं, Best Fertility Center in Delhi का चयन आप कैसे करेंगे? 22Fertility Institute दिल्ली में 2009 से कार्यरत है, और दिल्ली एक ऐसी जगा है, जो पूरे देश और दुनिया से पेशन्स यहाँ पे इलाज के लिए आते हैं. 22Fertility Institute में संतान प्राप्ती की हर सुविधा और हर टेक्नोलोजी उपलगत है. जब आप सर्च करते हैं कि संतान प्राप्ती की सारवार के लिए Shrest Fertility Clinic, Shrest Fertility Center, Shrest Fertility Doctor, Best IVF Clinic या जो भी आपके मन में आता है, आपने सर्च किया, तो आपके सामने एक बहुत बड़ी लिस्ट आती है. और सबसे मुश्किल काम यही रहता है कि इतने सारे सेंटर्स में से मैं मेरी सारवार के लिए सबसे अच्छा सेंटर कैसे चुन सकूँ और वही आपके लिए सबसे इंपोर्टन बात भी है. तो पहले आपको यह देखना चाहिए कि जो सेंटर आप कंसिडर कर रहे हैं, उनके प्रमोटर्स कौन है, उनके डॉक्टर्स कौन है, उनके पीछे मेडिकल साइन्स का बैक अप कैसा है, उनको सीनियर डॉक्टर्स का सपोर्ट उपलब्द है या नहीं, वो कितने सालों से य बच्चों को जन्म दे चुके हैं, ये सब चीजे आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हैं, तो पहले आप देखें कि जो सेंटर आप पसंद कर रहे हैं, वहां के डॉक्टर्स और उनका ट्रेक रेकॉर्ड क्या है, दूसरी बात, सक्सेस रेट, कि सफलता का दर कैसा है, औ और वह भी जरूरी है कि आप समझें कि वह सक्सेस रेट सही है, क्योंकि दावा तो कोई कुछ भी कर लेता है, मगर आप अपनी कॉमन सेंस को यूज करके, जो बात हो रही है, उसमें आपको सच्चाई कितने दिख रही है, वह भी समझने की कोशिश कीजिए, तो मेरे कहने क मतलब है कि वास्तविक सक्सेस रेट वो क्लिनिक का कैसा है, वो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट बन जाता है, फिर आता है ट्रांस्पेरेंसी, ट्रांस्पेरेंसी में आपको क्या समझाया जाता है कि आपका इलाज क्या होने वाला है, क्यूं होने वाला है, कैसे होन जाए जाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है सबसे महत्वपूर्ण सफलता के लिए वो है टेकनोलोजी तो क्या आपको बेस्ट टेकनोलोजी मिल रही है क्या आपके लिए जो जरूरी या उपयोगी टेकनोलोजी है उसका सही उपयोग हो रहा है ये भी बहुत ही important है क्योंकि आप जानते हैं कि ये पूरा इलाज ही high-tech इलाज है तो इसमें टेकनोलोजी का बहुत ही बड़ा योगदान है और इसलिए नौकेबल टेकनोलोजी वो टेकनोलोजी को यूज करने वाला manpower जो man behind the machine होगा वो भी इतना ही important रहता है तो वो भी आपके लि आपको अलग अलग प्रकार के packages भी offer करना चाहिए जो आप अपनी सुविधा के हिसाब से पसंद करके आप जो पैसे डालने वाले हैं जो खर्च करने वाले हैं उसका best उपयोग कर सके ये price uniform होना चाहिए मतलब सब के लिए समान होना चाहिए किसी को थोड़ा ज्यादा कम य रहें या नुक्षान भुगत रहें वो आप नहीं समझ पाते हैं तो अंत में अगर में कहूं तो सबसे महत्वपूर्ण है वो है विश्वास रिष्वशनियता अगर आपको वो क्लिनिक विश्वासपात्र लगता है तो फिर वो आपके लिए सही क्लिनिक है तो आप मुझे यहाँ इलाज करवाना चाहिए तो जरूर करवाईए कभी-कभी यह लगता है कि बड़े क्लिनिक्स बहुत महेंगे होंगे मगर ऐसा भी नहीं होता है आप जाके अपना खुद एक्सपीरियंस करिए और फिर अपना डेसिशन लीजे क्योंकि जो भी इलाज आप करने वाले हैं जो भी आप भुगतने वाले हैं पैसे, ट्रीटमेंट, इंजेक्शन, इमोशन तो फिर उसका आपको बेस्ट रिजल्ट मिले वो भी बहुत ही जरूरी है थैंक यू सो मच